रोजाना नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफेकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूलें आशू भी बाट के पीते हैं यहाँ प्यार बरसता है चारोर धिर भी दिल मांगे मो ये दिल मांगे मो ये दिल मांगे मो खल तक ये सद्मे में थी और आज ही अपने दोस्तों के साथ पाटी कर रही है माते पे एक शिकन तक नहीं है इसके ऐसा कैसे हो सकता है को रहा है मैं कमिन सार अरे सुबदार जी आई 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 थैंक्यू सार कहिए कैसे आना हुआ सर वो एक जरूरी बात करनी थी आपसे आहां बोली सर वो कुछ पैसों की जरूरत थी अरे तो बताईये ना कितने ती एक मेंट सुबदार जी टेक जरूरी कॉल है दो अम्रेट जी जरूरी कॉल है तो अम्रेट जी जरूर थेंक्यू सार अम्राम बोली जी जी मढ़ाव जेंच जैल में सड़ेगा क्रिमिनल्स के साथ आंटी वैसे तुने समाध सेवा किए वो बहुत अपनी बहुन के पीछे पीछे गोड़ी बाई बनके खुमता फिरता था अब कुछ दिन क्रिमिनल्स के साथ रहेगा ना तो उसकी परसनालिटी भी बनेगी और उसकी माचोनेस भी भार आ जाएगी उस बॉडी बिल्डर की और जब बहार आएगा तो अपनी भेहन के पीछे दीदी-दीदी करता छुपता फिरेगा ये तो होना ही था उसके साथ, आफ्टर आल उसने आंटी की फिलिंग की वैल्यू ही नहीं की, हम सब जानते हैं आंटी को वो ऐसे लड़कों को कैसे सजा दिलवाती हैं हाँ, याद है मुझे, पहले बकरे का नाम था राज और दूसरा वो इंग्लिश प्रोफेसर याद है उससे कैसे बूल सकती हूँ, उसके तो सेस्पेंशिन का वीडियो बनाया था मैने ताके मैं खुद को याद दला सकूँ, कि जो मेरी बात नहीं मानता, उसका मैं क्या हाल करती हूँ सुनिए ये, ये क्या है? शेहर के भाएद एक युवा सुधार के इंद्र है जेल से छूटते ही बस इन्हें कॉल कर देना ये लोग खुद आएंगे और जेय को ले जाएंगे जब वापस आएगा तो इसका पुरा शुद्धी करण हो चुका होगा जिन्ता करने के कोई ज़रूरत नहीं है गुपत जगा है किसी को कानो कान खबर नहीं होगी धन्यवा तुम किस टाइब की आदमी हो भाई? सर अमरे मिलकुल बेश ठाई गया? सर, क्या हो गया? ये तुम पूशे हो यो अभी-अभी साइट से फोन आया था कि किस तरह से तुमारे लापरवाही की बज़े से एक मज़दूर की जान जा सकती थी? है? एक बात बताओ मैंने तुम आप फोन तो बत्याने के लिए नौकरी दीती क्या? क्या बात कर रहे हैं सर आप? ऐसी बात नहीं है मैं बहुत इमानदारी से बहुत मैनत से काम करता हूँ अब अब ऐसा मत कहिए सर अब ये ड्रामे बाजी बंद करो मुझे तुम जैसे काम चुर लोग अपने ओफरस्मन नहीं चाहिए निकल जाओ या सर सर आप मुझे काम से निकाल रहा है मुझे तो नोगरी पर रखने ही नहीं था वो तो खैज छोड़ो अब निकलो या से और मुझे दुबारा अपनी शेकल मत देखाना परना बाप बेटे दोनों एक साथ जेल जाओगे चलो निकलो या से निकलो हाँ मैडम खाम हो गया उची रोनी जी मेरे कुन एक बात आपकी समझ में नहीं आई ये सूबेदार को अगर नोकरी से निकलवाना ही था तो नोकरी पर रखवाया क्यों क्योंकि सुख के बाद आने वाले दुख का दर्ड बहुत गहरा और असरदार होता है बहुत खुश था ना वो राजेश का शक नोकरी मिलने पर उतना ही उसके जाने के बाद दर्ड मिलेगा कि सहनी पाएगा और यही हाल जोती के घर के हर सदस्से का होगा इतना दुख में डूब जाएंगे कि मेरी बेटी को अकेला छोड़ देंगे जी वाँ वै क्या कमाल सोच जा है आपने आपके पैर का है पैर का है आपके जल्दी बताओ जी गंगा जल्से आपके पैर दो के पीलूगी तो शायद आपका एक आद गुरू मेरे को भी मिल जाएगा मतलब कमाल ही सोच लिया है वाँ जी वाँ हाँ ऐसे भी मदद मिल जाएगा हाँ प्लीज क्या आज शाम तक ठीक है मैं दिजार करूँ में जी पापा अब इस वक घर पे आज आप काम पे नहीं जाना अब से मैं काम पर नहीं जाओंगा घर पे रहूंगा तो यह तो अच्छी बात है ना बापा ऐसे भी आप साइट पे इतनी धूप में काम करते आपके हेल्थ के लिए रिस्की है बापा और आप बहुत काम कर चुके हैं अब आप आराम कीजे जोती कड़वे सच पर कितनी शेहत की परत चड़ाएगी तो उसे मीठा करने के लिए यह सच है कि कपिल के जाने के बाद हमारे परिवार पे इतनी बड़ी मुश्किल कभी नहीं आई जय जेल में है संध्या की इतनी बेज़जती हुई तेरे पापा को नौकरी से निकाल दिया गया तो अखेले कब तक करेगी सब कुछ मैं अंदर जाता हूँ आराम करने पापा आपको याद है जब मैं कॉलेज में थी पर आप अपनी लंबी पोस्टिंग के बाद आये थे तो आपने मुझे कहा था कि कई बार जंग में एक सिपाही को कई दिन कई राते एक अंधिरी सुरंग में बिताने होते हैं और उस वक्त उसे लगता है कि रोशनी की एक किरन उसे चूब भी नहीं सकती पर जब जंग के बादल हटते हैं और रोशनी दुबारा आती है तो सिपाही उस अंधिरे को एक पूरे सपनी की तरह भूल जाता है यह वक्त भी वैसा ही है पापा यह भी बीटेगा यह जंग भी खतम होगी मैं आपसे वादा करती है आप दोनों से वादा करती है हमारी जंदगी में रोशनी दुबारा आए कि वस हमें हिम्मत नहीं हारनी है और उमीद तो बिल्कुल नहीं छोडनी है when ढुख हाता हार इवर क सरम्षिए एंग ब्लिभ्ल… ऑ्लिभ्ल डॉक्टर जोटी, तुम यहाँ? मुझे बात करनी ही नहाँ, बोलो आपसे नहीं अंत्रा से कोई बात नहीं करोगी तुम मेरी बेटी के साथ में पहले ही तुम लोग उसको बहुत परेशान कर चुके हूँ तुम्हें क्या लगता है? कि यह बोली भाली है, इसको अपनी बातों में बहला फुसला लोगे? और F.I.R. वापस करवा लोगे? सवाल ही नहीं उठता जब इस पांच मिनट उससे बात करनी ही उसके लग में एक मिनट भी हानी रुकूंगी पांच मिनट क्या एक मिनट भी नहीं आर्या, बाहर कर दो इसको आलू भैया मैं बात करूंगी इससे हमारी फैमली में हमेशा सिखाया गया ना कि हमें दूसरों की तकलीफ सुननी चाहिए मुझे जानना है आखेर इसे कहना क्या है अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो छीक है मुझे इस लड़की पर जरा भी भरोसा नहीं है हाँ का हो मैं सब जानती हूँ कि जो कहरी है इसके साथ हुआ है वो सब कुछ जूट है और सिर्फ यह नहीं जूट बोलना इसकी फित्रत है रिकॉर्ड रहा है इसका और यह बात सिर्फ तो मा बीटी को पता है मेजा आर्यन को नहीं तुम्हें समझ भी आ रहा है तुम क्या कहरी हूँ क्या अपने भाई को किसी भी लेवल तक गिरने के लिए तयार हो गिरने की जरूरत मुझे नहीं है मगर हाँ आपकी बेटी को समभलने की जरूरत जरूर है हद हर एक के लिए बराबर होती है आदमी हो या औरत और आपकी बेटी तो हद पहले ही पार कर चुकी है कई मासुमों की जिन्दगी बरबाद करके राज प्रोफेसर कुछ याद आया तुमने इन लोगों की जिन्दगी बरबाद करती सिर्फ इसलिए क्योंकि इन लोगों ने तुम्हें उस नजर से नहीं देखा जिस नजर से तुम चाहती थी क्या हुआ क्या हुआ चौक गई तुम्हें लगा मुझे सब कुछ कैसे पता है वैसे अब बीटेल्स भी है मेरे पास अगर तुम चाहती हो तो मैं मीजा आरिन को दे सकती हूँ और अगर नहीं चाहती तो जो जुटा इलजाम जुटा केस तुमने मेरे भाई के खिलाफ किया है उसे वापिस ले लो फरना मेजा आरिन को जब सच पता लगेगा न जो सजा तुम्हें कानून नहीं दे पाएगा न उससे बड़ी सजा देंगे वो तुम्हें सजा रियली चलो मान लेते हैं जो तुम कह रहे ही हो वो सब सच है आक्चली मैं है मैं हूँ ही ऐसी पर मेरे भाया के लिए मैं विक्टिम हूँ जिसके साथ गलत हुआ है वो तुम्हारी बात पे एतना सा भी यकीन नहीं करेंगे विक्टिम तुम नहीं हूँ वो विचारे लड़के हैं जो तुम जैसी लड़कियों की वज़े से डर के सामने नहीं आते कि पता नहीं कौन सा जूटा इल्जाम लगा के फसाल होगी तुम्हें शर मानी चाहिए तुम्हें अंत्रा योती ये सारा लेक्चर ना अपने भाई को जाकर देना मेरे घर में मेरी बेटी के साथ इस थरे बात करने की इजाज़त नहीं है तुमको अक्चली है मॉम तुम ऐसा परोजयोती कि सारी बाते जाके भाई को बता दो एक दू ना मैं भी दे देती हूँ तुमें पूरी लिस्ट है मेरे शिकारों की मेरे भाईया मेरी बात का यकीन करेंगे तुम्हारी बात का यकीन नहीं करेंगे वो मुझ पर जान छड़कते हैं बहुत प्यार करते हैं मुझ से बेशक करेंगे बहन और दुम उनकी अगर जहां तक मैं मीजा आरिन को जांकती हूँ एक और चीज़े जो उनके लिए बहुत प्यारी है उनके उसूल जिसमें किसी बेगुना को सजा देना गलत है और उन्हें कभी भी सच और अपनों के बीच अगर चुनना पड़े तो वो सच को चुनेंगे, अपने उसूरों को चुनेंगे क्योंकि वो एक सचे इंसान है और रही बात सच साबित करने की तो सुबूत है मेरे पास क्या? कैसा सुबूत? चलो मान लेते हैं जो तुम कह रहे हैं यो वो सब सच है अच्छली मैं है, मैं हूँ ही ऐसी पर मेरे भईया के लिए मैं विक्तिल हूँ जिसके साथ गलत हुआ है वो तुम्हारी बात का इक्तिना सा भी यकीन नहीं करेंगे एक दो ना मैं भी देविती हूँ तुम्हें पूरी निस्ट है मेरे शिकारों की रोड़ जोधी तुमने अंत्रा से क्या बात किये मुझे पूरी बात जाननी है मेजर आरियन में लेट हो रही हूँ मुझे जाना है पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दोगी यही सवाल आप अपनी बहन से भी बूछ सकते हैं अगर उसके पास आपसे चुपाने के लिए कुछ नहीं है तो बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तुम मेरे साथ कोई खेल तो नहीं खेल नहीं डॉक्टर जोती खेल खेलना आपका शौके में जो मेरा नहीं जारा जोतीयां क्यों आए थी भाई वो पेटा माफी मांग रहे थी और क्या कहेगी कह रही थी कि परिवार की बड़ी बनामी हो रही है जै को माफ कर दो जवान लड़का है लड़कों से तो गल्तियां होई चाती है लड़के तो लड़के ही रहेंगे लड़के तो लड़के ही रहेंगे ये कहा उसने अपने भाई के डिफेंस में उसकी गल्ती नहीं है आरियन अपने भाई को बचाने के लिए उसको जो सही लगेगा इस समय वो वही कहेगी और करेगी ऐसे हालात में अक्सर इंसान सही और गलत में फर्क भूल जाता है उसे बस उसके अपनों को बचाना होता है यही वो कर रही है आपका दिल बहुत बढ़ा है टेकिन ये केस हम वापिस नहीं ले रहे हैं उस जाए को अपने के के सजा मिलनी ही चाहिए मैं भी यही चाहती हूँ बेटा आप लोगो डिनर पर मिलता हूँ ओके मॉम किदर जारे हूँ अंत्रा अभी नहीं कुछ देर के लिए मुझे अकेला छोड़ दो उससे क्या होगा मॉम उससे प्रॉब्लम सॉल नहीं होगी आपने जो आलू बहिया को का था उसका बिल्कुल उल्टा किया है जोती ने वो रिक्वेस्ट नहीं कर रही थी अगर आज शाम पांच बजे तक आप दोनों मीजो आरिन को लेके पुलिस टेशन नहीं आए और जय के खिलाफ की हुई F.I.R. वापिस नहीं ली तो ये रिकॉर्डिंग मैं उन्हें सुना दूँगी उसके बाद जो होगा उसकी जिम्मेदारी मेरी नहीं होगी और ये सब किसकी गलती है? तुम्हारी तुम्हारी वज़े से उस जोती की इतनी हिम्मत हुई कि मुझे रोहनी सी को मेरे ही घर में आकर धमका कर गई है और तुमसे कितनी बार मैंने कहा है कि उस जोती को हलके में मतलो बहुत शाति है वो देख लिया? अब भुख तो मॉम्हारी आप तो जानते हैं यो कि मैं हुई ही ऐसी कुछ सोचती नहीं बस कर देती हूँ पर आप होते हो ना मेरे साथ हमेशा मुझे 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 से बाहर निकालने के लिए शायद इसलिए मैं लापरवा भी हो गई थी पर अब सारा बले मुझे मर डालो प्लीज आप अपनी ऐसे जिम्हदारी से बाहर नहीं जा सकते मैं आपके बीटी हूँ आपको मेरा साथ देना होगा हर बार यही करती हो रुको मैं सोचती हूँ कि आगे करना क्या है ओके मॉम जल्दी हम उस जोती को हमसे जीतने नहीं दे सकते अच्छा तू जा मैं को सोचती हूँ हेलो हाँ किरन जी कैसी है आप अरे मुश्किल समय में एक दोस्त को ही तो याद करूँ की और आप से अच्छा दोस्त कौन है भला छोटा सा गाम था मिल सकते हैं जी बहुत अच्छा माप क्या हूँ आप आप रोक्यों रही हो किसी ने कुछ कहा आप से लोगों की बाते नहीं अपने मेटे की तकलीव सता रही है मुझे आज इतने प्यार से जाय के लिए उसका मन पसंद खाना बना के मैं पुलिस स्टेशन लेकर गई थी पर उन्हों ने उसे देने ही नहीं दिया आपने चांती हो उसे वो पूखा रह जाएगा पर वहां के खाने को हाथ तक नहीं लगाएगा महाँ परिशान मत हो प्रीज मैंने बात किये जहे आज ही जेल से रहा हो जाएगा फिर आप उपने हाथों से उसे खाना खिलाना खाश तेरी बत सच हो जाए जोती क्योंकि जेल जो वहाँ जेल में एक एक पल काड़ रहा है मैं यहां हंदर से कट रही है मैं जानती हूं माँ अरा मैं हिम्मद से काम लेना होगा ना माँ भाभी का है वो सबजी मानी को पैसे देने गई है पैसे? वो कहां से आये? वो पिछली दिवाली में जो मैंने उसे कान के भून्दे दिये थे ना उन्हीं बेचके क्या? हम वो तो उन्हें बहुत पसंद थे अब हमारे पास कुछ नहीं बचाये जोती तो उन कान के बुदों को रखकर क्या करेंगे? क्या हम कभी इससे बाहर निकल पाएंगे जोती? पता नहीं माँ अरा में उम्मीद तो रखनी होगी ना क्या हूएँ झाम क्या हुआने ल Gothic झाम मुझम क्या हुआ ल kwश मुझम झाल झाल